तो पढ़ाई के दौरान तनाव मुक्त रख कर खुद को अपने लक्ष्य की ओर कैसे केंद्रित रखें, इसकी हम छोटी सी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों स्पेशली उन विद्यार्थियों को ज़्यादा दिक्कत आती है जिनकी पारिवारिक स्थिति थोड़ी ठीक नहीं है, यानी केवल उन्हें उतना ही पैसा मिलता है जिससे कि उनका रूम का खर्चा चल सके, हॉस्टल का खर्चा चल सके और कॉलेज का खर्चा चल सके, यानी उन्हें एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं मिलती है जैसे अच्छा लैपटॉप, अच्छा मोबाइल और अच्छी बाइक। तो दोस्तों आपको क्या करना है, पहली बात इन चीज़ों को स्वीकार कर लेना है कि मेरे पास अभी जो सोर्स है वो मुझे स्वीकार है, यानी उनसे आपको किसी भी प्रकार का कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, इतना खुद को मजबूत बनाओ। अब इससे होगा क्या कि आप खुद को अच्छे से टाइम दे पाएंगे, आपको अभी जो करना है उस, उस पर अच्छे से फोकस कर पाएंगे। क्यों, इसका महत्व क्यों है उसको समझो। देखिए, आज आपने कोई स्किल विकसित कर ली और आने वाले तीन साल बाद यदि आप उस स्किल को मार्केट में यूज़ करते हैं तो उस स्किल के थ्रू जब लोगों का फ़ायदा होगा तो आपके पास क्या आएगा, पैसा आएगा। तो आज जो पैसा नहीं होने की वजह से समस्या है वो क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इससे यदि वर्तमान समय में आप परेशान रहे, तनावग्रस्त रहे, तो खुद पे आप फोकस नहीं कर पाएंगे, यानी खुद को जो स्किल डेवलप करनी उस पर अच्छे से वर्क नहीं कर पाएंगे। तो होगा क्या, ये समस्या आपकी आगे भी रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पे अभी आपको डिसाइड करना पड़ता है कि कौन सी समस्या परमानेंट है, कौन सी समस्या परमानेंट नहीं है। ओके, तो यहाँ पे परमानेंट समस्या कौन सी है, स्किल विकसित नहीं करना परमानेंट समस्या है, और स्किल विकसित करना परमानेंट सॉल्यूशन है। और जो पैसे की है दिक्कत, ये आपकी क्या है, परमानेंट समस्या नहीं है, यानी ये आपकी कुछ टाइम की समस्या है। तो अब इसमें दिक्कत क्या आती है, दोस्त कम बनते हैं, आपको सुविधाएं कम मिलती है, कोई दिक्कत नहीं, कोई लाइफ आपसे इसकी रुकेगी नहीं। ओके, अब आपको क्या करना है कि स्किल किस क्षेत्र में विकसित करो। एक तो पढ़ाई को अच्छा करना है, ठीक है, ये तो ध्यान रखना है कि जितना आपका परसेंटेज चाहिए, जैसे ग्रेजुएशन कर रहा है तो उसको सिक्सटी परसेंट मिनिमम बना के चलना चाहिए, तो वो आपका होना चाहिए, ठीक है। अब इसके साथ बात करते हैं स्किल की, तो आपका अपना कोई भी इंटरेस्ट का वर्क ढूंढिए जिसमें आपको मज़ा आता है, कोई भी हो सकता वो वीडियोग्राफी हो सकती है, सिंगिंग हो सकती है, ड्राइविंग हो सकती है, कुछ भी। आप जिस भी क्षेत्र में देखेंगे तो उस क्षेत्र में लोग सक्सेस है। अब जैसे हम बात करें ट्रक ड्राइवर की, तो कुछ ऐसे ट्रक ड्राइवर होते हैं जिनका खुद का पूरा ट्रांसपोर्ट का बिजनेस होता है, जिनके खुद के पचास-पचास ट्रक होते हैं। स्टार्टिंग में वो एक नॉर्मल ड्राइवर थे, लेकिन आज वो इस पोजीशन पर पहुंच गए। तो अपना कोई भी इंटरेस्ट का ज़रूरी नहीं है कि आप अपना पढ़ाई में ही नौकरी करें, कोई अन्य फील्ड भी ले सकते हैं। एजुकेशन को एक खुद के डेवलपमेंट के रूप में देखना है, ठीक है। मैंने video बनाए किसके ट्रैक्टर चलाने के, बाइक चलाने के, जबकि मेरा वहाँ पे कोई संबंध नहीं था, यदि लोगों की दृष्टिकोण से देखें तो, क्योंकि मैं तो पढ़ाई कर रहा था तो फिर मुझे ट्रैक्टर का चलाना ये वगैरह ये क्यों बताना चाहिए था। लेकिन दोस्तों मेरा इंटरेस्ट था, मेरा रुचि था कि मुझे ये करना चाहिए और उस और उस कार्य को करने से मुझे क्या हुआ दोस्तों, फ़ायदा हुआ, ठीक है। और ऐसे बहुत से कार्य जैसे सिंगिंग के मैंने video रिकॉर्ड किए, कल्चरल video रिकॉर्ड किए, जो कि मेरे क्षेत्र से रिलेटेड नहीं थे, लेकिन मेरा वहाँ पे क्या था, इंटरेस्ट था, जो मैंने काम किया और आज वो मुझे क्या दे रहा है, इनकम दे रहा है। यह तो दोस्तों मैंने मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया। और भी आप ऐसे जब मार्केट में जाकर एग्जाम्पल ढूंढेंगे तो आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे जिन्होंने बहुत छोटे लेवल से काम शुरू किया। अब इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि अभी हम यदि twenty, twenty two, twenty three की एज में कोई डिसीजन लेते हैं तो हमारे पास सुफिशिएंट टाइम रहता है उस बिजनेस को एक्सपांड करने का। जबकि आप यदि थर्टी प्लस एज में कोई डिसीजन लेते हैं तो वहाँ पे आपको क्या चाहिए, तुरंत रिजल्ट चाहिए, यानी आप वहाँ पे वेट नहीं करना चाहते हैं, तो फिर वहाँ पे क्या चाहिए, बड़ी इन्वेस्टमेंट चाहिए, जो कि हो सकता है आपके पास पॉसिबल हो या पॉसिबल नहीं हो। अभी आप छोटी इन्वेस्टमेंट से चालू करते हैं तो उसको है जो आप धीरे धीरे बढ़ा कर सकते हैं थर्टी के एज तक, यानी आने वाले तीन साल का टारगेट रख सकते हैं, चार साल का टारगेट रख सकते हैं। लेकिन उस समय मैक्सिमम लोगों के साथ यही होता है कि वो रातों रात रिजल्ट चाहते हैं। ओके, एक तो एज बड़ी हो जाती है, आप बहुत ज़्यादा समझदार हो जाते हैं। अभी हम क्या होते हैं, मासूम होते हैं, मतलब इतना हम ज़्यादा ऐसे लॉजिक फोजिक नहीं लगाते हैं क्या होगा क्या नहीं होगा। अभी हमारे अंदर जोश होता है बस करना, तो उस जोश को काम में लेना है। ओके, तो यहाँ पे फाइनली बात यह है कि तनाव से बचना है तो स्किल विकसित कीजिए। उसके अलावा दुनिया से हट के आपको कुछ करना है, भीड़ से हट के करना है। जैसे सारी भीड़ क्या कर रही है, कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करिए, आपको नहीं करना है तो उसको फिक्स कर दिया है तो आप मत करिए, आपको कुछ एक्स्ट्रा जो करना है उस पर फोकस कीजिए। एजुकेशन को as a development, as a knowledge लीजिए, ठीक है, उसको ज़्यादा सीरियस मत लीजिए कि मैं, मैं बीए किया है तो मुझे यही करना पड़ेगा, एक फिक्स मत करो, आपको जो करना है वो कीजिए। यानी आपको जैसे बीए करने के बाद यदि माना टी स्टॉल खोलना है तो टी स्टॉल खोलिए। मैंने अभी एक फ़ोटो देखा जिसमें एक इंजीनियर है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों में उसने जॉब किया, लेकिन उसको वहाँ पे सुकून नहीं मिला, तो उसने बाकायदा बाहर स्टिकर लगा रखा है। अभी उसने क्या खोला है, एक टी स्टॉल खोला है। तो आपका जो इंटरेस्ट है उसको फॉलो कीजिए। ओके, अब वो आपका किसी भी क्षेत्र में हो सकता है। अब इंटरेस्ट को फॉलो करने से होगा क्या दोस्तों, इसमें हम जल्दी सफल हो जाते हैं और सफल हो भी जाते हैं, और सफल होने के बाद हम क्या रहते हैं, अपनी लाइफ से संतुष्ट रहते हैं। धन्यवाद।